तो अब पहुँच चुका हूँ मैं टाटा नैनो में और अब आपको बताता हूँ इसमें क्या-क्या दिक्कत है आ रहे हैं लोंग राइट से वापिस आने के बाद तो स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में अभी टाइम दोपैर के साड़े चार हो रहे हैं और निकल चुका हूँ घर से स्कूटी लेके अभी के टाइम मैं वो चेक कर रहा हूँ कि अगर मेरे को कार निकालनी हो तो कौन से रास्ते से निकालूँ क्योंकि हमारे आना सारे रास्ते खराब हो रखे हैं खोद रखे हैं पता नहीं क्या क्या डाल रहे हैं रोड के अंदर पाइप डालते हैं फिर रोड बनाते हैं फिर खोद देते हैं कुछ टाइम बाद फिर दूसरा पाइप डालते हैं फिर उसके बाद दुबारा खोद देत इतने बड़ा खोड रखा उदरसे निकलेगी निहें सप्रिफ बाइक निकलने की जगह यहां तो चलो फिर भी आजाएगी लेकिन जो पीछे खोड रखा है में दिकत तो वह सामने से एक एक आतो रही है यहाँ पर बस लोग अपनी गाड़ियां खराब कर रहे हैं गाड़ियां तुड़वा रहे हैं लोग क्या तुड़वा रहे हैं सरकार तोड़ रही है गरीब लोगों की गाड़ियां और कुछ टाइम बाद जो रोड बचा हुआ है न ठीक वो भी खराब जाएगा उसे भी ख मैं सोच रहा था ना नैनो का वो ठीक करवादू एसी एसी खराब हो रखा उसका अब थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा जब तक रोड थोड़े ठीक न हो जाते चलने लायक या तो फिर दूसरा रास्ता डूड़ना पड़ेगा जहां से मैं नैनो को बाहर निकाल सकूं ले तक कि अब तो बाइक के लिए भी रास्ते बहुत सारे खताम हो चुके हैं इनी सब चीजों की वज़े से ना इंडिया में सेडान्स गाड़ियां बिकनी बंद हो गई है कम हो गई है मतलब बंद तो नहीं हुई कम हो गई है और जादतर लोग अब SUV की तरफ जा रहे हैं जो प रेक्टिकल है क्योंकि इनकी ग्राउंड क्लियरंस जादा होती है और उची उची होती है तायर थोड़े बड़े होते है और ग्राउंड क्लियरंस के अलावा जो सिडान गाड़िया होती है उनका आगे बंपर थोड़ा जादा निकला होता है और पीछे वाला जो बंपर हो वो भी टायर से थोड़ा ज्यादा पीछे होता है मेरी नैनो भी कॉम्पेक्ट एस्यूवी में आती है क्योंकि उसकी ग्राउंड क्लियर एंस भी ज्यादा है और वो रियर विल ड्राइव भी है और उंची गाड़ी है तो अब टाइम शाम के 6 बजे के 15 मिनाट हो चुके है और अब देख लो इधर संसेट हो रहा है इस टाइम मौसम बढ़िया हो जाता है और 6 बजे के बाद निकलो घर से गर्मियों में वैसे मैं तो जल्दी निकल गया था कितने बजे निकला था मैंने टाइम बताया था वीडियो में उसके बाद मैं रनिंग करने लगया था एक गंटे वो करी मैंने अब जा रहूं आगे अपने काम पे वो तो सही है अचकल दुपैर के टाइम पे नहीं जाना पड़ रहा वरना हालत खराब हुजाती पर कुछ कह नहीं सकते हो सकता है आने वाले टाइम पे दुपैर में ही निकलना पड़ जाए लेकिन अभी के टाइम तो शाम के टाइम मौसम बढ़िया हो जाता है दिल्ली का देखने में भी संदर लगता है और गर्मी भी नहीं लगती तो अब मेरे सामने आ चुकी है जिपसी आर्मी की जिपसी है एकदम वाइट कलर की शाम के टाइम यार मौसम तो ठंडा हो जाता है लेकिन रोड पे भीड भी बढ़ जाती है ओफिस का टाइम शुरू हो जाता है ना एक तो और दूसरी चीच गर्मी की वज़ए से ज़्यादातर लोग शाम को ही निकलते हैं लेकिन गाडियों से बहुट जाता गर्मी निकल रही है उसकी बज़ए से गरम गरम हवा आरी है तो अब टाइम शाम के साड़े साथ बच चुके हैं और अब निकल चुका हूँ मैं वापस घर जाने के लिए और मेरी नैनो में बहुत सारी दिक्कते आ चुकी है लोंग राइट से वापस आने के बाद तो घर जाके दिखाता हूँ आपको क्या क्या दिक्कते आ रही है नैनो में चलते हैं सीधा घर फिर दिखाता हूँ आपको तो देखो यहां पे उनका वो जा रहा है काफिला बीजेपी का वो देखा मैंने मनोच तिवारी जो बीजेपी की तरफ से खड़ा है यहां पे तेल निकल के आओगा उन लोगों का यहां पर आने में इतनी खराब रोड पे दिल्ली में तो यार दो दो लोगों की सरकार चलती है बीजेपी की भी चलती है आप मादमी पार्टी की भी चलती है लेकिन फिर भी रोड देख लो ओ भाई पूरा सिस्टम हिल जा रहा है सरीर का और स्कूटी का भी तो अब पहुँच चुका हूं मैं टाटा नैनो में और अब आपको बताता हूं इसमें क्या-क्या दिक्कत है आरी है लॉंग राइट से वापिस आने के बाद तो पहली दिक्कत तो यह है जो मैंने पहली बता दिया इसकी इंजन लाइट जल रखी है कि जह हम गए थे ना उससे पहले से जल रखी है इसमें क्लच का काम हुआ था तो तब से यॉन हो रखी है तो इसे ठीक करवाना है पटानी किस चीच के लिए जल रखी है पहली दिक्कत तो यह है इसमे जो अभी के टाइम पे आ रही है दूसरी दिक्कत है इसका एसी तो इसका एसी ना इतना अच्छे से काम निधर रह जेतना पहले करता था जैसे अभी मौसम थोड़ा ठंडा है अभी इतनी धूप नहीं है इतनी गर्मी नहीं है तो अभी तो ठीक कर दे रहा है ठंडा लेकिन जब दुपर हो जाती है न तब तो बिल्कुली काम करना बंद कर देता है तब ऐसा लगता है कि AC है नीज गाड़ी में बिने AC की गाड़ी है यह इसलिए दूसरी दिक्कत तो इसकी AC है जो ठीक करवाना है जल्दी से जल्दी तब ही मज़ा है गाड़ी का वरना तो कोई फायदा नहीं अगर AC ना चल रहा हो डंग से और वैसे भी इतनी गर्मी हो चु तो यही दो दिक्कते है एक और चीज है जो इसकी यह एंटीन है न इसे यहां से निकाल के यहां लगाना है बस यही दो तीन दिक्कते हैं बाकी तो ठीक ही है इतनी कोई प्रॉबलम नहीं चलाने में पढ़िया चल रही है बस यह दो चीजे और ठीक हो जाएंगी AC और यह वाली लाइट फिर गाड़ी एकदम हो जाएगी हमारी परफेक्ट उसके परफेक्ताब्न, मेर得 कर यहां प्रॉबा साछाने में में ले GE और फिर न多 रहीं लो झाव झाल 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 झाल